नमस्ते दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका और एक नई वीडियो में। मेरा नाम है तेजस और आज हमारे पास है ओप्पो का A96 और रियलमी का 9 Pro। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं ऑन करके कितना टाइम किसको लगता है। तो वैसे ऑन होने के लिए दोनों हैंडसेट को ज़्यादा टाइम नहीं लगा, सिर्फ दो या तीन सेकंड का फ़र्क है दोनों भी हैंडसेट के अंदर में। Realme 9 Pro के बैक साइड में अगर देखेंगे तो आपको triple rear camera with flash light का सेटअप आ जाता है और हैंडसेट का जो बॉडी स्ट्रक्चर है ये पूरा ग्लोसी फिनिश में दिया है इसका। Realme 9 Pro जो है ये 5G handset आ जाता है और इसकी जो प्राइस स्टार्ट हो जाती है अठारह हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाती है सिक्स जी बी वेरिएंट की। और ओप्पो की जो प्राइस आ जाती है बीस हज़ार रुपये, इसके अंदर एक ही वेरिएंट आ जाता है एट जी बी वाला। इसके अंदर बैक साइड में अगर देखेंगे ओप्पो के तो आपको dual rear camera with flash light का सेटअप आ जाता है और नीचे ओप्पो की ब्रांडिंग लगी हुई मिल जाती है। हैंडसेट का जो बैक स्ट्रक्चर है पूरा मेट फिनिश में दिया है और इसके कलर चेंज भी हो जाते हैं। रियलमी के बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरा दिया है जो कि मेन कैमरा आ जाता है चौंसठ मेगापिक्सल का, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और दो मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा आ जाता है। ओप्पो के अंदर डुअल कैमरा आ जाता है बैक साइड में, इसके अंदर मेन कैमरा आ जाता है पचास मेगापिक्सल का और सेकंड आ जाता है डेप्थ कैमरा जो कि दो मेगापिक्सल का दिया है। लेकिन फ्रंट कैमरे जो है दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको 16 मेगापिक्सल का ही मिल जाता है। बैटरी कैपेसिटी की अगर बात करें तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और टाइप सी का थर्टी थ्री वैट का फास्ट चार्जर मिल जाता है। दोनों भी हैंडसेट के अंदर सेम दिया है। वैसे दोनों भी हैंडसेट की इस साइड में अगर देखेंगे तो आपको side mounted fingerprint sensor मिल जाएगा। नीचे की साइड में दिया है आपको टाइप सी का charging port, stereo speaker, mic और 3.5 पॉइंट फाइव mm हेडफोन जैक। इस साइड में आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन की की दी है और सिम स्लॉट का भी ऑप्शन दिया है। बात करें अगर हैंडसेट के वेट की तो ओप्पो का जो वेट आ जाता है एक सौ इक्यानवे ग्राम आ जाता है और इसकी जो थिकनेस है 8.5 पॉइंट फाइव एम की दी है। वही 9 प्रो का जो वेट आ जाता है एक सौ पंचानवे ग्राम और इसकी जो थिकनेस है 8.5 पॉइंट फाइव एम एम की आ जाती है। वैसे थिकनेस जो है दोनों भी हैंडसेट की सेम दी है, लेकिन वेट जो है ओप्पो का थोड़ा सा कम दिया है। बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से ओप्पो का हैंडसेट काफी अच्छा दिया है, मेट फिनिश के साथ में आ जाते है इसका बैक पैनल। चलिए बात करते हैं हैंडसेट की डिस्प्ले की। ओप्पो का जो डिस्प्ले आ जाता है 6.59 इंच का आ जाता है आईपीएस स्क्रीन के साथ में और इसका जो एस्पेक्ट रेशियो आ जाता है ट्वेंटी टू नाइन का और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आ जाता है नाइनटीन पॉइंट एटी परसेंट का। रिजोल्यूशन की अगर बात करें तो रिजोल्यूशन इसके अंदर आपको फुल एच डी प्लस का मिल जाता है क्योंकि इसके अंदर आपको two four one two by one zero eight zero resolution मिल जाता है और इसका जो रिफ्रेश रेट है ये आ जाता है नाइनटीन हर्ट्ज का। इसके अंदर आपको पी पी आई डेंसिटी को 401 की मिल जाती है और डिस्प्ले का जो ब्राइटनेस लेवल है वो आ जाता है 600 निट्स तक के। वही 9 प्रो का जो डिस्प्ले आ जाता है 6.6 इंच का आ जाता है। इसका जो रिजोल्यूशन आपको मिल जाता है one zero eight zero by two four one two pixel का और फुल एच डी प्लस में ही आ जाता है इसका भी रिजोल्यूशन। ब्राइटनेस लेवल इसके अंदर आपको फोर डबल जीरो की मिल जाती है। पिक्सल डेंसिटी भी फोर डबल जीरो के ही इसके अंदर आपको मिल जाता है। एस्पेक्ट रेशियो की अगर बात करें तो ट्वेंटी टू नाइन का आपको एस्पेक्ट रेशियो इसके अंदर मिल जाता है और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 19.8% मिल जाता है। रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छा दिया है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको इसके अंदर मिल जाता है। ओवरऑल अगर देखेंगे तो आउटडोर के अंदर में भी डिस्प्ले का जो ब्राइटनेस लेवल है लगभग सेम देखने को मिल जाता है।
काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले आ जाते हैं दोनों भी हैंडसेट के। वैसे डिस्प्ले के मामले में जो है ये Realme 9 Pro 5G काफ़ी अच्छा दिया है, क्योंकि इसके अंदर आपको रिफ्रेश रेट जो है 120 ट्वेंटी हर्ट्ज का दिया है। बाकी वैसे ओवरऑल जो है डिस्प्ले दोनों भी हैंडसेट का लगभग सेम दिया है। रिजोल्यूशन भी सेम आ जाता है पीपीआई भी सेम आ जाता है वैसे। परफॉर्मेंस के हिसाब से अगर देखेंगे तो आपको ओप्पो के अंदर जो प्रोसेसर मिल जाता है वो आ जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 680 का, जो कि एक ऑक्टाकोर प्रोसेसर आ जाता है और उसकी क्लॉक स्पीड आपको मिल जाती है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की। लेकिन रियलमी के अंदर जो प्रोसेसर दिया है वो आ जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 695 का एक 5G processor है और वो भी ऑक्टाकोर ही आ जाता है और उसकी जो क्लॉक स्पीड आपको मिल जाती है 2.2 गीगाहर्ट्ज़ की। फैब्रिकेशन के अंदर चेंज आ जाता है। ओप्पो के अंदर आपको सिर्फ़ सिक्स नैनोमीटर का फैब्रिकेशन दिया है, लेकिन रियलमी के अंदर आपको 8 नैनोमीटर का फैब्रिकेशन दिया है। रैम एक्सपेंशन का जो ऑप्शन है दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको मिल जाता है, जो कि फाइव जीबी तक के रैम एक्सपेंशन भी हो जाती है। एंड्रॉइड वर्जन की अगर बात करें तो Realme 9 Pro के अंदर आपको एंड्रॉइड 12 मिलता है और ओप्पो के अंदर आपको एंड्रॉइड 11 मिल जाता है। ओप्पो के अंदर जो कलर ओएस आ जाता है 11.1 और रियलमी के अंदर रियलमी यूआई आ जाता है 3.0 का। वैसे सिक्योरिटी के हिसाब से दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम कॉन्फ़िगरेशन मिल जाता है। Side mounted fingerprint sensor, face unlock, pattern pin और पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाती है। चलिए साउंड चेक करके देखते हैं हैंडसेट का। ये जो है नाइन प्रो का साउंड है। ओप्पो का जो हैंडसेट का साउंड है काफ़ी लाउड दिया है और नाइन प्रो का थोड़ा सा सॉफ्ट आ जाता है। वैसे कैमरे के अंदर जो है आपको नाइन प्रो के अंदर बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं। डुअल व्यू करके एक एक्स्ट्रा ऑप्शन इसके अंदर आपको मिल जाता है, जिससे कि आप फ्रंट और बैक साइड की दोनों भी वीडियो रिकॉर्डिंग एक साथ कर सकते हैं। कैमरे के अंदर आपको जूमिंग में भी फर्क आ जाता है। ओप्पो के अंदर जो आपको टेन एक्स तक के जूम मिलता है, वही रियलमी के अंदर आपको सिर्फ़ सिक्स एक्स तक के जूम मिलता है। ओप्पो के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा जूम हो जाता है रियलमी के मुकाबले। पिक्चर क्वालिटी की अगर बात करें तो रियलमी के अंदर जो ये थोड़ा सा डार्क शेड ज़्यादा करके बताता है, लेकिन ओप्पो के अंदर जो एक्चुअल फोटो है वही इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको पोर्ट्रेट मोड भी मिल जाता है, एचडीआर मोड भी मिलता है और ऑटो फेस डिटेक्शन का भी ऑप्शन मिलता है। वीडियो रिकॉर्डिंग का भी रिजोल्यूशन इसके अंदर आपको मिल जाता है one nine two zero by one zero eight zero thirty F X तक के और one two eight zero by seven two zero thirty F X तक के मिल जाता है। वैसे ओवरऑल अगर देखेंगे तो इमेजेस क्वालिटी जो है ये ओप्पो के अंदर थोड़ा सा सॉफ्ट देखने को मिल जाता है, लेकिन रियलमी के अंदर थोड़ा सा डार्क शेड करके बताता है आपको। इमेजेस जो है प्रॉपर तरीके से ही जूम हो जाता है। जूम करके भी आप देखेंगे इमेज तो काफ़ी डिटेलिंग फोटो मिल जाएंगे दोनों भी हैंडसेट के अंदर में। लेकिन फ्रंट कैमरे की अगर बात करें तो ओप्पो का हैंडसेट का फ्रंट कैमरा काफ़ी अच्छा दिया है, काफ़ी डिटेलिंग फोटो देख सकते हैं ओप्पो के अंदर में। ये जो फोटो लिया है ये पोर्ट्रेट मोड में लिया है, दोनों भी हैंडसेट के अंदर में आप देख सकते हैं, काफ़ी डिटेलिंग फोटो देख सकते हैं। फ्रंट कैमरा जो है ये ओप्पो का बेस्ट आ जाता है रियलमी के मुकाबले।
ये जो फ़ोटो है, ये नॉर्मल फ़ोटो लिया हुआ है नॉर्मल मोड के अंदर में। नॉर्मल में भी काफ़ी अच्छे डिटेलिंग फ़ोटो देख सकते हैं आप इसके अंदर। अगर आपको कैमरा फ़ोन चाहिए और उस सेल्फी ही लेते हैं ज़्यादा तो आपका ओप्पो का हैंडसेट काफ़ी बेहतरीन आ जाता है रियलमी के मुकाबले। लेकिन बैक कैमरे के अंदर आपको रियलमी का अच्छा मिलेगा और परफॉर्मेंस के हिसाब से अगर देखेंगे तो रियलमी अच्छा आ जाता है हैंडसेट, क्योंकि ये फाइव जी हैंडसेट दिया है और ओप्पो का जो हैंडसेट है ये फोर जी आ जाता है। इसके साथ ही आपको रिफ्रेश रेट भी रियलमी के अंदर ज़्यादा मिलता है और ओप्पो के अंदर नाइनटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। थोड़ा सा स्मूथ चल जाएगा रियलमी के हैंडसेट ओप्पो के मुकाबले अगर देखेंगे तो। अगर आपको फाइव जी हैंडसेट नहीं होना और बॉडी क्वालिटी चाहिए, फ्रंट कैमरा की क्वालिटी चाहिए तो ओप्पो का हैंडसेट बढ़िया आ जाता है। ऐसे ही मोबाइल कंपैरिजन के लिए और मोबाइल का अनबॉक्सिंग के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक के पहुंचे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.